Hey everyone, welcome back to my channel. तो गाइज़, जिनका भी एडमिशन हो चुका है, अब उनको बस ये क्यूरियोसिटी है कि कितनी जल्दी हमारा कॉलेज स्टार्ट होगा, कब हमारी स्टडीज़ स्टार्ट होंगी। तो आज इस बारे में भी थोड़ा सा डिस्कस करते हैं कि कब से आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। तो जो आपकी क्लासेज हैं, आपकी काउंसलिंग हो चुकी है, ट्वेंटी नाइन तक काउंसलिंग एंड हो जाएगी। उसके बाद अगस्त में, अगस्त मिड तक आपकी क्लासेस स्टार्ट होना शुरू हो जाएगी। फर्स्ट ईयर में आपका फाउंडेशन प्रोग्राम होगा। फाउंडेशन प्रोग्राम हर किसी का सेम होता है, वो फिर किसी भी डिपार्टमेंट का हो, like A D, K D, T D, जो भी है, जिस भी डिपार्टमेंट के हैं आप, आप सबका एक ही सेम क्लास चलेगा, सेम कोर्स पढ़ाया जाएगा और आप सब एक ही क्लास में पढ़ेंगे। यानी कि बस आपके क्लास में एक बस ग्रुप्स डिवाइड होंगे, यानी कि फ़र्स्ट ईयर के बच्चे जो पढ़ते हैं वो सब एक ही साथ पढ़ते हैं। फिर जैसे कि आपके क्लास में टी डी का भी बच्चा होगा, ए डी का भी बच्चा होगा, तो इस तरीके से होता है। पूरे फाउंडेशन प्रोग्राम के बच्चे फाइव ग्रुप्स में डिवाइड कर दिए जाते हैं, उसमें ग्रुप वाइज बच्चे पढ़ते हैं, पढ़ते सब सेम ही चीज़ है। उसके बाद जब सेकेंड ईयर आता है, सेकेंड ईयर में आप लोग अपने अपने डिपार्टमेंट वाली क्लास में चले जाते हैं, यानी कि सेकेंड ईयर से के डी का अलग क्लास हो जाएगा, ए डी का अलग क्लास हो जाएगा, टी डी का अलग अलग क्लास हो जाएगा। तो इस तरह से सेकेंड ईयर में पार्टीशन होता है। उसके पहले हम सब एक जैसे पढ़ते हैं, एक ही चीज़ें सीखते हैं। तो ये आपका एक साल चलता है पूरा फाउंडेशन प्रोग्राम, जिसको फर्स्ट ईयर बोलते हो। सेकेंड ईयर से आप अपना वर्क करना स्टार्ट करते हैं अपने फोकस डिपार्टमेंट पे, जो आपने चूज़ किया हुआ है। अब बहुत से बच्चों को ये भी कन्फ्यूज़न है कि जिनको कॉलेज नहीं मिला है कि क्या हम ये लें कि ना लें। देखो, आप सब चीज़ें सेम ही सीखोगे, थोड़ी बहुत चीज़ें डिफरेंट होती हैं, बट हर कोई सेम ही चीज़ सीखता है। सब लोग, आप सबको डिज़ाइनर बनना है तो हर किसी का बेस जो है वो सब सेम होगा, सबको सेम ही चीज़ बताई जाएगी, सेम ही चीज़ पढ़ाई जाएगी। और ये जो क्लासेस स्टार्ट होंगी आपकी अगस्त से, इसमें थ्री टाइप्स के टेस्ट होते हैं। सबसे पहले आपका होता है, अ, सबसे पहले हमारा होता है फर्स्ट टर्म, फिर होता है मिड टर्म, फिर होता है एंड टर्म। एंड टर्म को हम जूरी बोलते हैं। तो जो फर्स्ट टर्म होता है, ये फर्स्ट टर्म एक यूनिट टेस्ट की तरह होता है। यूनिट टेस्ट में जो आप पढ़ाए गए होंगे उसी का आपका एक सबमिशन होगा, या फिर हो सकता है कि आपके कुछ थोड़े बहुत रिटन एग्ज़ाम्स हों, इन केस वो भी कुछ ही सब्जेक्ट में, एक दो में, अदरवाइज सबमिशंस होते हैं। फिर होता है हमारा मिड टर्म। मिड टर्म में भी हमारा सेम चीज़ होता है, जैसे आप फर्स्ट टर्म दोगे वैसे ही हाफ आप मिड टर्म में दोगे। लेकिन जो जूरी होती है, जूरी में हमें सारा काम पूरे सेमेस्टर का दिखाना होता है, हमने क्या किया है, प्लस जूरी के आपको एडिशनल काम मिलते हैं, वो भी आपको करना होता है। आपसे फैकल्टीज़ कुछ क्वेश्चंस पूछती है आपके काम के रिगार्डिंग, कैसे किया आपने ये काम, कैसे हुआ, आपको हर काम को डिटेल में समझाना होता है। कुछ ग्रुप्स में आ, कुछ आपके असाइनमेंट होते हैं जो कि ग्रुप में होते हैं, तो आप कोई चीज़ स्टडी करते हो उसके बारे में आपको होता है। तो बेसिकली यही ये चीज़ें हैं जो कि फ़र्स्ट टर्म के बाद आपको देखने को मिलेंगी। तो फ़र्स्ट टर्म में एक बार मैं रिमाइंड करती हूँ, आपकी क्लासेस अगस्त से स्टार्ट होंगी। अगस्त में फिर आपका सबका सेम क्लास चलेगा फाउंडेशन प्रोग्राम में। उसके बाद एक क्लास में सिक्स सेमेस्टर में आपके तीन बार एग्ज़ाम्स होते हैं, फ़र्स्ट टर्म, मिड टर्म और एंड टर्म, जिसको हम जूरी कहते हैं। जूरी में क्या होता है ये सब भी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। अभी आपको थोड़ी बहुत प्रैक्टिस करनी चाहिए क्रोकीज़ बनाने की, जो कि ह्यूमन फिगर्स हैं, ह्यूमन फिगर बैठे हुए और खड़े हुए या फिर कुछ काम करते हुए, ऐसे कुछ ह्यूमन फिगर्स बनाने की प्रैक्टिस कीजिए। अदरवाइज़ आप लोग धीरे धीरे सीख जाओगे। होप सो कि ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो। अगर आपने इन्जॉय किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर SUBSCRIBE करें। Thank you so much.